तो आज की हमारी अवधारना के बारे में अध्यन कराऊंगी इस फर्स पेपर में हम विभिन समाशास्त्रियों द्वारा दी गई अवधारनाओं के बारे में पढ़ रहे हैं तो आज की हमारी अवधारना फंक्सनलिज्म प्रकार्यवाद हमने पार्संस द्वारा दी गई प्रकार्यवाद की अवधारना को भी पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे मर्टन द्वारा आरके मर्टन बहुत ही बड़ा नाम है समाशास्त्रियों में उनके द्वारा दी गई अवधारना प्रकार्यवाद को पढ़ेंगे आर्के मर्टन प्रकार्यवादी समाशास्त्रियों में सबसे बैतोपो नामों में से एक है इनका जन सयुक्त राज अमेरिका के पैनिन सिल्वेनिया राज्य के फिलाडेलफिया में हुआ था और इनों ने फंक्शनलिजम के सित्र में बहुत सारे कारे किये बहुत सारी अपना योगदान दी इनकी प्रमुक रचनाए हैं Social Theory and Social Structure Second Social Theory and Functional Analysis The Focused Interview Social Structure and Anomy इनकी बहुत सारी रचनाओं में से कुछ प्रमुक रचनाओं मैं आपको यहां पर बता रहे हैं अब प्रकार्य बाद की अवधार्णा को समझने से पहले यह अवश्यक है कि हम प्रकार्य वर्ड को समझे प्रकार्य किसे कहते हैं तो प्रकारिक आर्थ मर्टन ने अपनी पुस्तक social theory and social structure में दिया और इसके अलग-अलग तरह से इसको परिभाशित किया अलग-अलग तरह से इसके अर्थों को बताया तो प्रमुक रूप से मर्टन ने प्रकारिक शब्द के पांथ बताए है फास्ट है प्रकारिक आर्थ सार्वजनिक उत्सव या सम्मेलन के रूप में कि जब हम कभी घर में प्रकारिक आर्थ है function तो कभी-कभी घर में होने वाले function या सार्वजनिक उत्सव के रूप में हम function word का यूज करते हैं ऐसा मर्टन ने बताया मर्टन नों बताया कि function वर्ड को 5 तरीकों से 5 अर्थों में समझा जा सकता है तो जैसे सार्वजनिक उत्सव या सम्मेलन के रूप में कि सार्वजनिक रूप से हम कोई function कर रहे हैं दशहरा मना रहे हैं, दिवाली मना रहे हैं या कोई बड़े का celebration कर रहे हैं उसको भी हम function का नाम दे देते हैं second, प्रकार्य व्यवस्था के रूप में व्यवस्था function की सामाजिक आर्थिक विशलेशन के रूप में कि इस संस्था का क्या function है, ये संस्था किस तरह कार्य करती है तो ये प्रकार्य व्यवस्था के रूप में भी हम यूज कर लेते हैं प्रकार्य एक कार्य संपादन के रूप में एक सामाजिक पराश्तीन व्यक्ति के कारे कलाब के रूप में भी इसको देखा जा सकता है कि जैसे as a teacher आपका क्या function है, as a student आपका क्या function है तो जो व्यक्ति किसी कारे को संपादित करता है, उसके रूप में भी function को देखा जा सकता है next है गणित शास्त्रिय प्रकार्य गणित में प्रकार्य function को अलग तरह से यूज किया जाता है वहाँ पर ये गर्थ लगाया जाता है कि जैसे घटना के का प्रभाव घटना खे पे क्या पढ़ रहा है function उसका क्या पढ़ रहा है दूसरी घटना पर यह है इसका गणित शास्त्रिय प्रकार्य and व्यवस्था को बनाए रखने में सहायक प्राणी शास्त्रिय या सामजिक कार्य प्रणालियों के रूप में प्रकार्य मतलग यह देखना कि व्यवस्था कैसे बनी रहेंगी किन functions को करने से ये सुचारू रूप से चीजें चलेगी जैसे हमारे organs है कि नोज का क्या function है तंग का क्या function है आखों का क्या function है कि व्यवस्था को बनाए रखने में सहायक होते है या किसी ने किसी प्रकार से व्यवस्था को सुचारू बनाते है तो मर्टन ने प्रकार्य को पाच प्रकार के अर्थों के संधर्ब में बताया है फिर इसको अलग-अलग समाज शास्त्रियों ने अलग-अलग तरी के से प्रिभाशित किया है मैं यहां आपको मर्टन की परिभाशा बताना चाहूंगी उन्होंने लिखा है प्रकार्य वह अवलोकित परिणाम है जो सामाजिक व्यवस्था में अनुकूलन या सामन जस्य करता है जब हमने प्रकार्य वाद को पढ़ा था तो मैंने बताया था आपको कि समाज की जो भी संस्थाएं हैं और समाज की जो विभिन अंग हैं समाज को सुचारों बनाए रखने के लिए कोई न कोई अपना योगदान देते हैं ऐसा प्रकार्य वादी मानते हैं तो मल्टन में भी यहीं यहाँ पर लिखा है कि प्रकार्य वह अवलोकित परिणाम है जो सामाजिक विवस्था में अनुकूलन या सामनजस्य करता है अतार सामाजिक विवस्था को बनाए रखने में अपना योगदान देता है यह सबसे महत्तोबूर बात प्रकार्य वादियों की है मानतन ने दो आधार परतर्थों के बारे में भी बताया था की प्रकार्य साव्यवी विवस्था के रूप में एक साव्यवी विवस्था के अंतरगत किसी लक्षे के परिणाम के रूप में भी कार्य करते है मतलब एक साव्यवी की विवस्था बनाए रखने में और एक विवस्था के प्रकार्य के रूप में अपना योगदान समाज में या किसी भी साव्यवी देते हैं तो यहां हम यह बात बिलकुल समझ चुके हैं कि प्रकार्य क्या है समाज की विवस्था को सुचारो रूप से बनाए रखने के लिए किया गया योगदान आगे हम पढ़ेंगे प्रकार्य की विशेष्था हैं Characteristics of Functions क्या है? Function है योगदान तो इसकी पहली विशेष्था है प्रकार्यात्मक एक्ता Functional Unity जिस प्रकार जीर के विभिन अंग अलग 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 कारे करते हैं और शरीर को चलाने में मदद करते हैं उसी तरह सामाजिक संदशना की भी प्रत्य किकाई अपना अपना योगदान देती है अपना अपना कारे करती है जिससे संगठ नात्मक विवस्था बनी रहती है तो प्रकार्यात्मक एक्ता इसकी पहली विशेष्था है जैसे हाथ अपना काम कर रहे हैं पैर अपना काम कर रहे हैं आखे अपना काम कर रही हैं और ये कुल मिलाक के ये संगतितों के पूरी बोडी को अपना योगदान दे रहे हैं उसी तरह समाज के भी विभिन अंग अपना अपना कारे करते हैं और समाज में एक प्रकार्यात्मक एकता बनी रहती है सारू भौमिक्ता मर्टन के लुसार जहां जहां मानव समाज है वहां सभी सामाजी की काईयां कोई न कोई आवशक्ता की पूर्ती करती है तो मर्टन कहना चाहते हैं कि प्रकार्यात्मक सारू भोमिकता, प्रकार्यात्मकता सभी जगे पाई जाती है, सभी चीजे कोई न कोई समाज में अपना योगदान अवश्य देती है अपरिहारेता प्रकार्यात्मक अपरिहारेता यह मानना है मर्टन कहां कि समाज में प्रकार्यात्मक अपरिहारेता पाई जाती है कोई भी समय हो या कोई भी परिस्तिती हो कोई न कोई इकाई, कोई न कोई प्रकारिय, कोई न कोई योगदान समाज की विवस्था के लिए अवश्य प्रदान करती है नेक्स्ट है प्रकारिय, अकारिय, दुशकारिय प्रकारिये समाज की व्यवस्था को बनाए रखने के लिए योगदान अकारिये कुछ ऐसी इकाईया होती है जो अध्यन के अंतरगत सामाजिक व्यवस्था से किसी प्रकार सम्मंधित नहीं होती है लेकिन विव्यवस्था और समायोजन में किसी विव्य प्रकार का योगदान भी नहीं देती है मतलब उन्सके होने और नहीं होने का कोई effect समाज पर नहीं दिखाई देता है तो वह ऐकारे होता है दुशकारिय जो समाज की इकाई, समाज में अविवस्था को बनायती है या संगठन को पैदा करती है, वह उसका दुशकारिय होता है तो प्रकारिय समाज की विवस्था को बनाये रखना, समाज की विवस्था में अपना योगदान देना आ कार्ये ना तो समाज में विवस्था बनाए रखना नहीं समाज की विवस्था को गड़ बढ़ाना और दुश कार्ये जिसके माध्यम से समाज में आ विवस्था फेल जाए समाज में जो समाजिक विवस्था है वो समायोजन नहीं कर पाए वह हैं दुशकार्य इसका विगटन कारी प्रभाव देखा जाता है प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कार्य अर्थाथ कुछ कार्य तो हमें सीधे दिखाई देते हैं जो समाज की व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उत्तरदाई होते हैं मर्टन ने सावाज एक संदशना की इकाईयों के कार्यों को दो भागों में बाटा है प्रत्यक्ष कार्य व्यवस्थोनिष्ट परिणाम हैं जो व्यवस्था में समायोजन और अनुकूलन में योगदान देते हैं और हमें दिखाई भी देते हैं हमारे द्वारा माननेता प्राप्त भी होते हैं एक प्रत्यक्ष कार्य वे होते हैं जो ना तो माननेता प्राप्त होते हैं ना ही चाहे जाते हैं लेकिन वे भी समाज में अपना योगदान देते हैं अनुकूलंता एवं सामनजस्य मटन के अनुसार प्रकारिय समाज में अनुकूलंता और सामनजस्य बढ़ाने में योगदान देते हैं सामाजित व्यवस्था की निरंतर्ता तथा संतूलन के लिए इकायों में अनुकूलन होना आवश्यक है और इस अनुकूलन से ही परस पर सामन जस्य बना रहता है अगली विशेष्टा है समाज द्वारा स्वीक्रत सामाजिक सलशना के तत्वों, इकाईयों, संस्थाओं, एजेंसियों आदि के द्वारा जो कारे किये जाते हैं वे समाज द्वारा स्वीक्रत होते हैं और यह समय समय पर परिवर्तन शील भी होते हैं तो प्रकार यह समाज द्वारा स्वीक्रत व्यवहार है नेक्स्ट है आवशक्ताओं की पूर्ती यह प्रकार्यवादी बिल्कुल मानते हैं और मर्टन का भी यही मानना है कि प्रत्यक इकाई हर स्थान पर कोई न कोई महत्व पूर्ण कारे करती है अर्थात जो इकाई आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए कारे नहीं करती वो संरचना में नहीं बनी रहती तो इकाई जरूर से जरूर संरचना में अपना योगदान देती है सामाजिक संदशना की विभिन इकाईयों के अनेक कारे होते हैं और ये अनेक कारे विकल पात्मक रूप में होते हैं कि एक कारे करने पर हम दूसरा कारे भी कर सकते हैं और दूसरा कारे करने पर तीसरा कारे भी किया जा सकता है तो समाज की विभिन इकाईयां अनेक कार्य करती है इसके अतिरित और भी कुछ विशेष्टाओं का मर्टन ने वर्णन किया है अन्य विशेष्टाओं में सामाजिक संदशना में अनेक इकाईयां होती है उनकी गणना करना कथिन होता है प्रकारिये समाज में श्रम विभाजन को इस पश्ट एवं निश्चित करती है प्रकारिये एक समो के लिए अधिक लाबदायक, कुछ के लिए कम लाबदायक और कुछ समो के लिए हानिकारक भी हो सकते है अर्थात कोई एकाई कहीं पर जो प्रकारे कर रही है वो बहुत महत्वपूर हो सकता है कहीं पर कम महत्वपूर हो सकता है और कहीं पर ये हानिकारगी हो सकता है प्रकारिय समाज की व्यवस्था, संगठन, निरंतर्ता, संतूलन, विकास, आधी सभी में उन इकाईयों का महत्वपूर्ण स्थान होता है तो हमने देखा मर्टन द्वारा प्रकारिवात की अवधारना दी गई, उसके अधार पर ये बताया गया कि समाज में विभिन इकाईया, समाज की व्यवस्था को बनाए रखने के लिए कोई न कोई योगदान हवश्य देती है और वह योगदान ही उसका प्रकारिय कहलाता है उसकी परिभाशा भी हमने देखी और उसके बाद हमने देखा कि विभिन प्रकारिय की विशेष्ताएं क्या है एक बार पुने में मर्टन की परिभाशा यहाँ पर आपको दोहराना चाहूंगी प्रकारिय वह अवलोकित परिणाम है जो सामाजिक व्यवस्था में अनुकूलन तथा सामन जर्ष्य करता है विशेष्ताओं को भी एक बार हम रिपीट कर लेते हैं प्रकारियात्मक एकता, प्रकारियात्मक सार्वु भोमिकता, प्रकारियात्मक अपरिहार्यता, प्रकारिय, अकारिय, दुशकारिय, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष कारिय, अनुकूलन तथा एवं सामन जर्ष्य, समाज द्वारा स्वीक्रत, हवशक्ताओं की पूर्त प्रकार्यात्मक विकल्प अन्य विशेस्ताएं और इस तरह हमने समझा कि समाज की विभिन इकाईयों द्वारा दिये गए योगदान को मर्टन ने प्रकार्यवाद के रूप में समझाने का प्रयास किया प्रकार्य योगदान के रूप में देखा जाता है कोई भी होने का, किसी भी एकाई के होने या नहीं होने का कोई भी प्रभाव नहीं होना और दुश कारिय, उसके होने का हानी कारक प्रभाव होने के रूप में देखा जाता है तो आप सभी को यह chapter और प्रकार्यवात की अवधार्ना जरूर समझ में आई होगी दाले गए सभी वीडियोज को आप जरूर देखें क्योंकि ये एक बहुत अच्छा मोका है जिसमें आप घर बेठे सारे अपने सब्जेक्ट की नॉलेज ले सकते हैं थेंक यू, थेंक यू वेरी मच